दोस्तों यह है एक्सल वूर्ड का ट्री जिसका बॉनसाइ मेरे पहले भी बनाया हुआ है मगर पूरी जानकार के लिना मैं इसको ज्यादा वक्त तक सर्वाइव नहीं कर सका है दो तिन साल के बाद वह दाय भी खो गया था पूरा तो मैं आज फीर से उसका हर्वेस्टिंग क बीस तारिक के बाद या पंद्रा तारिक के बाद ही स्पाउटिंग करता है नहीं तो डॉर्मेट में रहता है तो यह इसी जग़ा है जहां से मैं पहले खुदाई की हुई होए तो वहां से इजीली मैं आज उसको अर्वेस्टिंग कर सकता हूँ आज मेरे पास आरी नहीं है तो मुझे सोटे प्लांट में लेना पड़ेगा आरी होती तो मैं प्लांट भी अर्वेस्टिंग कर सकता था बाहर आया हूँ आज नहीं के जंगलों में हूँ कि पदम दुंगरी को टॉरीजम के रास्ते में पड़ता है यह वहां में आया हूँ कि यहां ज्यादा मैंनत नहीं करनी पड़ेगी इसके कुछ रोटस भी है तो सीधा मैं इस कटर से काट के ले लेता हूँ कि यह देखें दोस्तों कि यह हार्वेस्टिंग हो गया है पहले मैंने स्प्रिंग के पहले यह उदर मैंने हर्वेस्टिंग किया था मगर सर्वाइब नहीं हो सका क्योंकि तब यह डॉलमेट में था यह में में ही जाकता है तो में अपर यह मौशों यहां आज फल किसी बारिस भी हुई है अब इसमें स्प्राउट भी आ गया है नया ग्रोथ भी आ गया है तो हर्वेस्टिंग के बाद पहले स्टेप होता है इसके रोट बोल के सुरक्षा करना जिससे यह मौश्चार बना रहा है तो मैं क्या करता हूं कि प्लास्टिक और अपकर देता हम पहले ही इसे ही हर्वेस में हमें थोड़ा प्रूनिंग करना होता है प्लांट का और जो भी लिफ नहीं आए है ज्यादा लिफ नहीं रखेंगे क्योंकि इसे मौस्टर जो भी है अभी जो हमें रूट डेवलॉप करने में चाहिए वो चला जाएगा तो चाहदार लिफ ना रखते हो कुछ ही लिफ रखेंगे लोके यह रेली है मैं उसका प्लांटिंग करोगा तो दिखाऊंगा तो कि मैंने सार्ट कट लगा फे मैं प्लांटिंग कर लिया है और आप मैं शेलो लोलिया में रहांगा थोड़े दिन जब तक नहीं नहीं पूतना आ जाए हलो दोस्तों मैंने आज उनाई के जंगलों में विजिट कि थी वहां चे में यह प्लांट लाया हूं उसका नाम तो अभी नहीं पता है इसके उपार लोभिया यह चोड़ी जैसी चीजा रूट आते हैं लंबे पॉट्स वेनिला पॉट्स की तरह और उसको फ्लावरिंग भी होती है वाइट कलर की बहुत ही अच्छा लगता है फर्द्रांस वाड़ा केड़ है तो अभी मैंना हर्वेस्टिंग किया है तो तीन चार घंटे पहले और हर्वेस्टिंग करने का टाइम देखिए कैसे होगा यह थोड़ा सा में लेट हो गया हूं थोड़ा सा स्वेलिंग बाहर आ गया है बड्स ठीक है सायद हो जाए मगर फोड़ा सा लेट हुआ हूं उससे पहले मुझे यह बड्स फोड़ा सोटे हो गए तभी मुझे हर्वेस्टिंग करना था प्रमे लेट हो गया है तो अभी अभी यह जाग रहा है प्लांट डॉलमाइक में से तो मैं आज उसका पोटिंग करने व अगर पत्ते बड़े हो तो हटा ले और हार्वेस्टिंग तूरंत बात रूट्स को प्लास्टिक से अबरब कर ले किस्से अंदर मोस्टर बना रहा है यहां खाली में केवाल एक सार्पट लगाऊंगा और उसको प्लांट कर दूँगा देखिए यह मेरा होममेड नाइफ है कार्विंग नाइफ देखिए एक से कट लगा लिया अभी सीजन अच्छा है तो रूटिंग होर्मोन ना हो तो भी चले गए और मैं इस प्लांट को अच्छे से एंकरिंग करूंगा इसी स्टाइल में लगाऊंगा यहां एक वायर लगया है मैं वायर को वायर से ही एंकरिंग कर देता है जिससे पांच के साथ बाइंडिंग हो सके ओके वायर एंकर हो गया यह जो मित्य है वो अभी मॉंसुन था वहां थोड़ी बाइरिस भी विज़े तो जो नाल में से पानी बहुत रहा तो इसके साथ आये हुए कंकर है थोड़े विरेत यहीं से वो में लाया सायद वो अच्छा रहे बहुंच से सोली के सब मिक्स करने के लिए एजरी वर तो मैं प्लान को एंकरिंग कर रहा हूँ इस पॉर्ट के साथ जिस से ज्यादा ही ले दू ले ना तो अब मैं मीट्टिप दाल दूँगा कि बहुंच से शोल के साथ मैंने जो में वहां से इनाले में से लाया हूँ जंगल के तो मिट्टिप लगाई है कि अज़ोट्स बाहरा रहा है तो तो इसको में हाइट कर लोगा तो लिए रेडिया है एंकरिंग कर दिया है तो फोड़ा ही ले लिलोग लाकाम होगा तो थोड़े दिन में उसको सेडेर एरिया में लगूँगा यहां इसा मेजर कट मैंने लगाए नहीं है मगर जो कट है इसको सील करें तो अभी मैंने शुरुआत कि है प्लास्टिक से सील करने की मगर यहां इतने बड़ा कट नहीं है मगर अगर आपको लगे कि मॉर्स्टर यहां ज्यादा रिटेन ना रहे इसा है तो उसके उपर एक प्लास्टिक रखे जिससे मिट्टी के अंदर एक जैशा मॉर्स्टर बना रहे तो रोट जल्दी से डेवलोग हो सके अब मैं इसमें सिधा पानी दे दूँगा और सेड़ एरिया में रख दूँगा